तो चलिए एक बार फिर से और पढ़ लेते हैं Properties of Fluid में आगे। आगे आपको बताएंगे Physical Properties of Water के बारे में और तरलों पर जो तापमान और दाब का प्रभाव होता है, यानी effect of temperature and pressure on fluids, इसके बारे में बता दिया जाएगा। और यहीं पर आपका चैप्टर नंबर सेकंड समाप्त हो जाएगा। इसके बाद से आपको चैप्टर नंबर थर्ड के बारे में पढ़ाया जाएगा। चैप्टर सेकंड जो ही समाप्त होगा, थर्ड स्टार्ट कर दिया जाएगा। और आप लोग सभी लोग नोट्स बनाते रहिए, नोट्स बनाएंगे तो आपका ही फ़ायदा होगा। तो जो Physical Properties of Water होते हैं, यानी जल के जो भौतिक गुण होते हैं, उसको हम पॉइंट वाइज बताएंगे। तो सभी पॉइंट को ध्यान से समझेगा और नोट करते हुए चलिएगा और नोट्स अपना कंप्लीट जरूर कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हम करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हम देखेंगे effect, effect of temperature and pressure on fluid, यानी तरलों पर तापमान और दाब का क्या प्रभाव पड़ता है, सबसे पहले इसके बारे में हम समझेंगे। तो आइए समझते हैं। अभी अभी जस्ट हमने आपको इसके जो पिछली वीडियो आई थी, तो प्लेलिस्ट आप लोग सबसे पहले ज़रूरी है आप लोग प्लेलिस्ट चेक किया करें। प्लेलिस्ट अगर आप लोग नहीं चेक करेंगे तो आपको नहीं पता चलेगा कि कौन-कौन से चैप्टर के किन कितनी कितनी वीडियो आ चुकी हैं। बहुत से स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि एक ही वीडियो मिल रहा है, एक ही वीडियो मिल रहा है। तो आप लोग इतना तो ध्यान में रख सकते हैं, आपको एक वीडियो मिल नहीं रहा है, आप लोगों के पास जो वीडियो पहुंच रही तो एक ही वीडियो जाता होगा। तो उसी समय आप लोग चैनल पर विजिट कर लें, चैनल पर जाएं, वहां पर प्लेलिस्ट चेक करें, जो भी सब्जेक्ट आपका रहे अपना ओपन करके जितने वीडियोज हैं सभी को क्रम से देखें और उसको भी अपने अन्य जो फ्रेंड्स हैं उनके पास लाइक कमेंट करते हुए शेयर कर दिया करें। तो इसकी लगभग दस या ग्यारह वीडियोज़ आ चुकी हैं हाइड्रोलिक्स की, तो आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, सब मिल जाएंगी। अभी तक के टोटल वीडियो वहाँ पर मिलेंगी और ये चैप्टर सेकंड का लास्ट वीडियो है। तो सोच लीजिए इसकी कितनी वीडियोज़ बने होंगी, सात या आठ वीडियोज़ तो इसी चैप्टर की हो चुकी हैं। तो चलिए इसको देखते हैं। तो अभी अभी हमने आपको पिछले बत-, पिछले वीडियो में बताया था कंप्रेसिबिलिटी के बारे में, कंप्रेसिबिलिटी के बारे में आपको बताया था। तो कंप्रेसिबिलिटी में हमने आपको ये बताया था कि जब भी हम Fluid को कंप्रेस करते हैं या उसके दाब को अगर हम बढ़ाते हैं तो उसका वॉल्यूम क्या हो जाता है, वह कम हो जाता है, यानी वह नगण्य के बराबर होता है, यानी उसमें कुछ न कुछ चेंजेस जरूर होता है। किसमें, उसके वॉल्यूम में, Fluid के वॉल्यूम में। तो आइए इसी को हम क्रम क्रम से समझते हैं। तो आप लोग जैसा हम बोल रहे हैं आप लोग वैसा नोट डाउन भी करते चलिए और समझते हुए चलिए। फर्स्ट आप लोग प्रभाव ये लिखेंगे कि लिखना नहीं फर्स्ट नहीं क्रम से नहीं, वैसे ही डाल लीजिएगा कि जैसे कि अगर हम दाब बढ़ा रहे हैं यानी प्रेशर को अगर बढ़ाते हैं तो Fluid के, जैसे Fluid के अगर हम प्रेशर को बढ़ाते हैं तो इसका जो है वॉल्यूम यानी आयतन वह कम हो जाता है, आयतन जो है वह कम हो जाता है, यानी इसका क्या होता है, इसका कंप्रेशन होने लगता है, यानी इसका संपीड़न होने लगता है। और अगर इसी प्रेशर को हम घटा देते हैं, अगर इसी प्रेशर को हम घटा देते हैं तो इसका जो वॉल्यूम है वह पहले से कुछ न कुछ पहले के अपेक्षा में अधिक ज़रूर होता है, यानी वह बढ़ जाता है। तो जैसा हमने हिंदी में बोला उसी प्रकार आप लोग लिखेंगे और वहीं कोष्टक में जब लिख लेंगे तो ऐसा दर्शा दीजिएगा कि जब प्रेशर को बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम घटता है, और जब आपने ये लिखा कि प्रेशर को घटाते हैं तो वॉल्यूम बढ़ता है तो वहाँ आगे कोष्टक में ये लिख दीजिएगा। ठीक, ये हो गया आपके Fluid के लिए। दाब बढ़ाने पर आयतन कम होता है और दाब घटाने पर आयतन बढ़ता है। आगे समझते हैं। आगे ये है कि जैसे कि आप लोग गैस जानते हैं, गैसियस एंड कंप्रेसिबल। गैसियस यानी गैस तथा संपीड़ित जो Fluid होते हैं, कंप्रेसिबल Fluid जो होते हैं, अगर उनका हम Temperature बढ़ाएं, अभी आपने क्या बढ़ाया था, प्रेशर बढ़ाया था, जब प्रेशर बढ़ाया था तो आयतन कम हुआ था। अगर उसके हम Temperature को बढ़ाते हैं, लिखिएगा, ये सब जो है ये सब गैस और कंप्रेसिबल Fluid के लिए हुआ है, जो हमने अभी आगे बताया, जो भी पीछे बताया और आगे जो बता रहे हैं कि अगर हम गैस और जो कंप्रेसिबल Fluid हैं उनके Temperature को अगर बढ़ा रहे हैं तो इनका आयतन भी बढ़ जाएगा, इनका आयतन भी बढ़ जाएगा। जैसा कि हमने वहाँ पर बताया था, कोई बोतल है या कोई गुब्बारा ही है, उस पर अगर हम प्रेशर डालते थे, उस पर अगर प्रेशर डालते थे तो क्या होता था, तो क्या होता था, तो इसका वॉल्यूम कम होता था। लेकिन यहाँ पर ये है कि अगर उसके हम Temperature को, अगर उसके Temperature को बढ़ाते हैं तो क्या होता है, उसका आयतन भी बढ़ने लगता है। कोई Fluid है, ठीक, गैसीय अवस्था में है मान लीजिए, तो अगर उसके हम Temperature को अगर बढ़ा रहे हैं, अगर उसे हीट हम दे रहे हैं, उसके Temperature को बढ़ा रहे हैं, तो उसका वॉल्यूम जो है वह बढ़ने लगता है। और इसी कंडीशन में अगर Temperature को घटा दिया तो वॉल्यूम भी घटने लगता है। ठीक, समझ में आया होगा। चलिए ठीक है, समझ में आया होगा। तो बाहर से जब प्रेशर डाला तो वॉल्यूम कम हुआ, ठीक, Temperature बढ़ाया तो वॉल्यूम बढ़ा, Temperature घटाया तो वॉल्यूम घटा। ये हो क्या। अब आगे समझते हैं और क्या-क्या प्रभाव पड़ता है। और ये प्रभाव पड़ता है कि जैसे कि यहाँ पर अगर हम पढ़ा दें इसके क्या बोलते हैं, असंपीड्य तरल यानी इनकम्प्रेसिबल, वो सब जो था वो कंप्रेसिबल के लिए था। और वहीं पर असंपीड्य यानी इनकम्प्रेसिबल के लिए अगर बात करें, इनकम्प्रेसिबल के लिए अगर बात करें तो क्या होता है, इनके लिए दाब के अधीन इनके आयतन में बहुत कम परिवर्तन। अगर हम इस पर प्रेशर डालते हैं इनकम्प्रेसिबल Fluid पर, यानी जैसा कि आपका वाटर है, अगर वाटर पर आप लोग प्रेशर डालते हैं तो नगण्य के बराबर उसमें चेंज होता है, उसके वॉल्यूम में नगण्य के बराबर परिवर्तन होता है, यानी उसके आयतन में बहुत कम परिवर्तन होता है। किसमें, इनकम्प्रेसिबल Fluid के लिए बोल रहे हैं, ठीक, बहुत कम परिवर्तन। और यह परिवर्तन जो होता है वह एकदम नगण्य के बराबर होता है, जिसे आप लोग माप भी नहीं सकते, ठीक। जल ही हो गया, उस पर अगर प्रेशर डाल रहे हैं तो इनकम्प्रेसिबल Fluid होता ही है जल, इनकम्प्रेसिबल Fluid तो जल होता ही है, तो उस पर अगर प्रेशर डाल रहे हैं तो उसके वैल्यू में बहुत कम परिवर्तन होता है और नगण्य के बराबर होता है। और तापमान घटने या बढ़ने का प्रभाव, और हाँ इन पर जो Temperature रहता है वो भी कुछ न कुछ नगण्य के बराबर ही मान लिया जाता है, ठीक। अतः आप लोग सीधे कह सकते हैं तापमान परिवर्तन का भी द्रवों पर कोई प्रभाव नहीं होता, यानी उसे हम नगण्य मान लेते हैं। तो ये भी आप लोग लिख लीजिएगा इसमें, ठीक, हेडिंग डाल दिए गए हैं उसमें आप लोग आगे लिख लीजिएगा। और बात करें अगर Temperature वृद्धि से, अगर Temperature हम बढ़ाते हैं, Temperature अगर बहुत अधिक बढ़ा रहे हैं तो कुछ ऐसे Fluid होते हैं जो बहुत कम मात्रा में ही फैलते हैं। कुछ ऐसे ऐसे Fluid होते हैं कि अगर हम उसका Temperature बढ़ा रहे हैं, अगर उसके तापमान में वृद्धि कर रहे हैं तो वो क्या होते हैं, बहुत कम ही फैलते हैं। और हाइड्रोलिक्स में ख़ास तौर पर अगर जो आप लोग द्रव इंजीनियरिंग है इसमें अगर बात करें तो द्रवों के जो Temperature परिवर्तन होता है वह स्मॉल रेंज में ही होता है, इसलिए तापमान के प्रभाव को इनमें भी हम लोग नगण्य मानते हैं, ठीक। हाइड्रोलिक्स में Temperature के प्रभाव को एकदम हम नगण्य मानते हैं। हो गया यहाँ तक। तो ये थे effect of temperature and pressure on fluids. और इसमें अगर कोई भी, कोई भी मान लीजिए कोई द्रव है, कोई भी आपका इसमें Fluid है या द्रव है, कोई भी इसमें अगर आपका द्रव है तो वह शून्य दाब पर कभी भी नहीं रह सकता, यानी वह परम शून्य दाब यानी एब्सोल्यूट वैक्यूम यानी परम निर्वात के शून्य दाब पर कभी भी नहीं रह सकता। उसमें कुछ मात्रा में शून्य दाब के ऊपर से वाष्पीकृत होता है। अब बताइए, कोई भी द्रव रहे वह एब्सोल्यूट वैक्यूम के शून्य दाब पर कभी भी नहीं रह सकता। शून्य दाब से जब वह ऊपर रहेगा तभी वह वेपोराइज होगा, वाष्पीकृत या होगा।
ठीक, कितना हो गया। तो ये थे effect of temperature and pressure on fluids. अब जो कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं जल की, उसको समझिए। तो सबसे पहली प्रॉपर्टीज है कि जल को हम बहुत ही कम दबा सकते हैं। यहाँ पर लिखिएगा फर्स्ट में, जल को हम बहुत ही कम दबा सकते हैं, प्रेशर इस पर बहुत कम डालते हैं, इसलिए इसे हम असंपीड्य मानते हैं, यानी इनकम्प्रेसिबल इसे हम मानते हैं। इतना हो जाएगा। सेकंड लिखिए। तो देखिए सेकंड में क्या लिखना है। सेकंड लिखने से पहले एक बार फिर बताते हैं आपको, अभी तक के सभी वीडियो आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। चैनल पर विजिट कीजिएगा, हाइड्रोलिक थर्ड सेमेस्टर या जो भी सेमेस्टर है आपका हाइड्रोलिक नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर अभी तक के सभी वीडियो अवेलेबल हैं। आप लोग जाकर विजिट करके एक बार देखें और अपने अन्य फ्रेंड्स के पास भी शेयर जरूर करें। तो सेकंड प्रॉपर्टी लिख लीजिए, जो हम बोल रहे हैं वही आपको लिखना है यहाँ पर, वही आप लोग लिखिए। सेकंड प्रॉपर्टी ये होती है कि जो प्योर वाटर यानी शुद्ध जल होता है उसका घनत्व, जो शुद्ध जल होता है उसका घनत्व वन ए टी एम यानी एक atmospheric pressure and four degree Celsius पर वन हज़ार के जी पर मीटर क्यूब होता है। सभी लोग पूछते हैं कि जल का घनत्व कितना होता है, तो पहले उनसे आप लोग ये पूछ लीजिए कि कितने एटमॉस्फेरिक प्रेशर और कितने डिग्री सेल्सियस पर। तो प्योर वाटर जो होता है उसका one A T M and four degree Celsius पर one thousand kilogram per metre cube density होती है। ठीक, सेकंड हो गया। थर्ड इसमें आप लोग लिख लीजिएगा, हम जो बोल रहे हैं आप लोग लिखिएगा। थर्ड आप लोग ये लिखिएगा कि प्योर वाटर का घनत्व, अभी तक आपने one A T M and four degree Celsius पर देखा, अब देखना है आपको one A T M and twenty degree Celsius पर। तो प्योर वाटर का जो डेंसिटी या घनत्व होता है वह one A T M and twenty degree Celsius पर नौ सौ अट्ठानवे किलोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। तो कोई भी पूछे तो आपको ये दोनों बताना है कि one A T M and four degree Celsius पर one thousand K G per metre cube and one A T M and twenty degree Celsius पर नौ सौ अट्ठानवे किलोग्राम पर मीटर क्यूब होता है जल का घनत्व। तो तीन हो गए फोर प्रॉपर्टी। फोर्थ प्रॉपर्टीज आपकी ये है कि आप लोग लिख लेंगे कि जो शुद्ध जल होता है, जो प्योर वाटर होता है, वह जल गंधहीन होता है, रंगहीन होता है और पारदर्शी होता है। जो प्योर वाटर होता है वह आपका रंगहीन होता है, ठीक, और वह आपका गंधहीन होता है और वही आपका पारदर्शी भी होता है। तो इसको लिख लीजिएगा, ये भी एक फिजिकल प्रॉपर्टीज ही है जल की। और आप ये भी लिख लीजिए कि जल का जो घनत्व होता है, जो जल का घनत्व होता है पाँचवें में, अभी हमने आपको बताया four degree Celsius and one A T M पर आपका वन हज़ार एक किलो एक हज़ार किलोग्राम पर मीटर क्यूब। ठीक, तो आप लोग पांचवें प्रॉपर्टीज में इस प्रकार लिख सकते हैं कि जो जल का घनत्व होता है वह फोर डिग्री सेल्सियस पर सबसे अधिक होता है और उसी समय वह सबसे अधिक भारी भी होता है। क्यों होता है? अभी आपने खुद देखा कि उसका घनत्व उस समय सबसे अधिक होता है तो उस समय यह जल भी सबसे भारी रहेगा फोर डिग्री सेल्सियस पर। ठीक, और सिक्स में आप लोग लिख लीजिएगा कि जो वायुमंडलीय दाब पर जो शुद्ध जल होता है, यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर जो आपका शुद्ध जल यानी प्योर वाटर होता है वह जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्या होने लगता है, जमने लगता है, यानी वह जमता है जीरो डिग्री सेल्सियस पर। जब आपका वायुमंडलीय दाब, शुद्ध वायुमंडलीय दाब पर शुद्ध जल जो होता है वह जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर वह उबलने लगता है। तो एक बार फिर से सुनिए कि वायुमंडलीय दाब पर शुद्ध जल जो होता है वह जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर उबलने लगता है। तो ये सब पॉइंट आप लोग नोट डाउन करते हुए आगे चलिए। और अगला जो है इसमें सेवन नंबर, आप लोग उसमें ये लिखिएगा कि पानी में जो गुण होते हैं, जो पानी में गुण होते हैं, जैसे पानी में जैसे अन्य फ्लूइड हो गए, कोई भी फ्लूइड हो गया, जो उनमें गुण होते हैं उसी प्रकार जल में भी वही सब गुण होते हैं। जैसे कि ससंजन हो गया, आसंजन हो गया, ससंजन हो गया, आसंजन हो गया, और आपका होता है केशिकात्व हो गया। तो ये सब गुण भी अन्य गुणों की तरह जल में भी पाए जाते हैं, यानी ससंजन, आसंजन, केशिकात्व आदि जो गुण हैं वो गुण जल में भी पाए जाते हैं। ये प्रॉपर्टी हो गया। और आप लोग एक प्रॉपर्टी और लिख लीजिएगा, एट नंबर लिख लीजिए, जब सब प्रॉपर्टीज ही हैं एट नंबर। तो एट नंबर में आप लोग ये लिख लीजिएगा कि जो जल का प्रत्यास्था का आयतन गुणांक होता है, जो जल का bulk of modulus of elasticity होती है, वह के इज इक्वल टू होती है बीस हज़ार। हमने आपको बताया था अभी जस्ट पिछले वीडियो में ये सब बताया है कि बीस हज़ार kilogram force per centimetre square होता है। क्या क्या होता है सेंटीमीटर स्क्वायर है, ध्यान दीजिएगा। क्या होता है यह? यह होता है जल का प्रत्यास्था का आयतन गुणांक, यानी bulk of modulus of elasticity, elasticity जो होता है वह बीस हज़ार किलोग्राम फोर्स पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, नियर अबाउट यानी लगभग होता है। पिछले वीडियो में इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया था।
और इसी में अगर और प्रॉपर्टी और पॉइंट बात करें नाइन, तो इसमें आप लोग ये भी लिख सकते हैं कि जैसे इसका आपेक्षिक आयतन, जो वाटर का आपेक्षिक आयतन होता है वह होता है टेन के power minus three metre cube पर किलोग्राम फोर्स होता है जल का आपेक्षिक आयतन, यानी स्पेसिफिक वॉल्यूम होता है किसका, जल का। इतना हो गया। और आप लोग जानते हैं, कुछ भी लिख दीजिए, जैसे पानी एक अच्छे प्रकार का विलायक होता है, सभी को आपस में घोल भी सकता है, और कम दाब या कम गर्म करने पर पानी में जो घुली हुई अशुद्धियाँ होती हैं वो बाहर आ जाती हैं। हाँ, एक प्रॉपर्टी लिख लीजिए इसको भी कि पानी एक अच्छा प्रकार का विलायक होता है जो कम प्रेशर और इसे कम हीट देने पर ही जो भी पानी में घुली हुई अशुद्धियाँ होती हैं, घुली हुई जो वायु होती है वो सब बाहर आ जाती है इसमें जल से। तो ये थे कुछ Physical Properties, बहुत ही इम्पोर्टेंट थी जो हमने आपको बताया है, आपने सुना भी होगा, नोट डाउन भी कीजिएगा, सब कुछ ध्यान में रखते हुए आप लोग करिएगा। तो चैप्टर सेकेंड आज आपका यहाँ पर होता है एंड। नेक्स्ट वीडियो में आपको चैप्टर थर्ड पढ़ाया जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। स्टडी करते रहिए, अपने फ्रेंड्स के पास सभी वीडियोज़ को शेयर करते रहिए, चैनल के बारे में बता दीजिए। तो यही सब आप हम कहना चाहेंगे आप लोगों से, तो आप लोग भी हेल्प कीजिए, आपका हेल्प हम ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।